दोस्तों कुछ लोगों को Google Paper Mandate देखने में दिक्कत हो रही तो मुझे लगा इसके बारे में QNEC में वीडियो ही बना देता हूं दरसल आजकल जब हम लोग IPO के लिए अपलाई करते हैं तब काफी प्रचलित तरीका ये हो गया है कि हम लोग UPI ID का इस्तिमाल करते हैं दरसल जब हम UPI ID डालते हैं तब वो mandate भीजते हैं जहां कि आप UPI ID डालते हैं तो अगर आपने Google Pay की UPI ID डाली हुई है जो वहाँ पर आपका शो करता है तब आपका mandate Google Pay पर आएगा अगर आपने इसी banking app की UPI ID डाली होगी तब वहाँ पर mandate का message आता है तो आज की वीडियो में हम लोग Google Pay पर देखने वाले हैं कि कहां पर ये mandate का option हमें मिलेगा तो इसके लिए सबसे पहले आपको Google Pay को open कर लेना है और यहां पर आपको डाल लेना है अपना PIN चलिए हम अपन पर कुछ latest रहेंगे तो यहां पर आपको click कर लेना जहां पर यह मैंने गोला बनाया है green color से इसका color मैं change कर देता हूं ठीक है तो यहां पर हम click कर देते हैं click करने के बाद ही आपको आपने सामने जो दिख रहा है क्या दिख रहा है ये option mandate का तो यहीं पर जो भी mandate आपका आने जो भी मैंने UPI ID इस्तमाल किया है तो मुझे आज तक अभी तब कोई भी दिक्कत देखने को यहां पर नहीं मिली है तो यह mandate वाला जो मैंने इसको बना रख़ा है इसको चलिए हम open करके दिखाते हैं यहां पर आपको एक लिखा हुआ दिखा रहा no pending requires क्योंकि जो भी चीज ठीक है बीच वाले में यहां पर अभी देखे कुछ नहीं है खाली है तो जब वहां पर शो करेगा तो एक आपको यहां पर बटन आ जाएगा इस जगहां पर blue color का वहां लिखा रहा है कि Atherois जब Atherois कर देंगे आप तब आपको वह ले जाएगा आपके जो bank का UPI वाला तो वह पिन आप डाल देंगे तो वह आपका आजाएगा इधर वाले section में यह live वाले में यह live पर हमने क्लिक किया तो अभी आप में देख रहे होंगे दो मेरे यहां पर live है अलग-अलग amount के हैं क्योंकि दोनों एक यह data patterns वाला है और एक है map my India यह दो अलग IPO के लिए मैंने अपलाई कर रखा है तो यह live में दिखा रहा है और तीसरा option यहां आपको मिल जाए completed वाला तो जो complete हो जाएंगे जैसे ही जब भी यह IPO लॉट हो जाएंगे आपके account में पैसा लॉट चुका होगा तब आपको यहां पर completed वाले section में यह सारी चीज़ें डिटेल आपको दिख करता हूं कि आप लोग समझ गया होंगे अब आपको mandate के संबंद में कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी Google Pay पे अगर आपको किसी और UPI ID पे mandate के बारे में problem आ रही है यह कहीं पे कोई दिक्कत आ रही है तो आप comment करिएगा मैं उसका जवाब देने का प्रयास करूंगा तो मिलत लिए नेक्ट वीडियो में इस वीडियो में इतना ही तब तक के लिए नमस्कार